है गाइज वेलकम बेक टो मैं चैनल अश्ट्रेगन मैं हूं चेतली चलिए आज बात करते है रिगादिन दो ओल लिकेज इन भागजान ओ आया थे एक न्यूज की ओल वेल ब्लो आउट नियर असाम नेशनल पर यह टो भी कॉंट्रल एंवर्मेंटलिस्ट फियर अडवर्स इ इस न्यूज से यह पता चलता है कि ऑड प्लैन का लिकेज हुआ है जो कि बागजान में है बागजान ओयल जूज को परेशाने इस न्यूज से और इस न्यूज को इतना कोवरेज क्यूं नहीं मिला चला देखते हैं तो यह देखे एक पिक्चर में यह मैजर ब्लो आउट टो प्लेस अन मेर 27 मेर 27 ने मैजर ब्लो आउट हुआ था मैजर लिकेज हुआ था एड गैस प्रोडूसिंग वेल बागजान 5 अंडर बागजान ओल फिल्ल ठीक है तो यह प ऑगजान वाइलफ सेंचुडी किया है एक साइन में जो है वह दी ब्लो सेखिया है और एक साइन में जो है वह मागोरी बील वेटलेंस है इसे आपको पुरा-पुरा अंदाजा हो सकता है कि जो यह एरिया है यह बहुत रिच इंपार डावर्सिट्यर केरे बाष प़िर से तो इस मैप में आप देखिए जो डिबू सोखिया है वो बागजान से काफी सामने है वह 3 km के सामने बताया गया है कि 3 km के आसपास है तो यह पागजान आउल इंडीया फिल्ली मिटेड थाल ऑभाजान ओल लिबू सहके नर्शनल पार्क के सामने हुआ है और यह है माँगूरी इस समने नेख पिस ध और यह है थिरघ्धी खेस्व बिल को इस पहला करेफ sound ओर यह सामने है और यह है जीर्ञ दीपूडशमें से आप है नाजम को अलगेनर तो जैसर पर नेखन कोशल के परOh चुब अछे सब एक थे लिए इनने मिलए जाते हैं यह इसम एन दैंडिंजर टैंडिंजर शिए बाइड़ने demasi He जैंजेटिक दॉल्फिन जो है फिर एशिएटिक वाटर बफिलो एंड सो अन इस ओंड आधर इनिमन्स लाइक टाइगर रेसस मेकाख फुलो गीबॉन एशिएटिक एलिफेंट सांबर जंगल केट ऐसा मिस मेकाख एंड स्लो लॉरिस ठीक है तो रिसेंटली देखिए जो दे तो दो ओल इंड लेमिटेड एस गेंड एट इस रिलीजिंग अन्यचे इन अन्चेट अन्कोंट्र मेनर सिंग इंचिएट इंचिएट रिफेंट रिफेंट इंचिएटिक गीबॉन पानी दे रहे जाकर की जो इंपैक्ट है जो अलिकेज का वह कम हो सकेंट थीक है तो यह कि प्रोसेस केया है वो उन्होंने इस इस स्टेटमेंट में बता है ठीक है इस पिक्चर में देखिए आप जो पानी से जो आपको तो पता है कि ऑल जो है वो पानी के साथ मिक्स नहीं होता है तो यह देखिए इसमें जो ऑईल है जो उपर है जो मिक्स नहीं हो रहा है इसमे I spoke to Union Petroleum Minister मतलब Dharmendra Pradhan Ji regarding the gas explosion at oil fields in Baghdad and requested him to provide financial assistance to the affected family ठीक है तो उन्हें ये ट्वीट किया Dharmendra Pradhan Ji ने assured किया Chief Minister that positive steps will be taken so as far as the transport of experts from Singapore to plug the leak experts from Singapore will come to plug the leak Joint Secretary from Union Petroleum Minister has also directed to rush to the side to take stock of the situation Minister Pradhan assured Minister of Oil and Natural Gas Corporation that is Pradhan Dharmendra Pradhan Sir ने कहा है कि कुछ भी चिंता करने के ज़रूरत नहीं है वो लोग experts जल्दी ही भीज देंगे कल एक मीटिंग हुआ था चार तरीको तो उस मीटिंग में सब कुछ तै हो चुका था ठीक है Singapore based firm MSLR disaster control has been contacted and to express schedule to arrive at the place अना सामफोर देखे मैंने कहा है आपको कल एक मीटिंग हुआ था जून फोर में तो इसमें लिखा है कि all safety and security measures are continuously being monitored to protect surrounding villagers and their properties working teams protection of the environment would be paramount while carrying out the well well-controlled corporation तो यह है एक statement from All India Limited ठीक है फिर लोकेल्स ने कहा है कि जो यह oil leakage हुआ है इसमें से क्या हुआ है जो गंगेटिक डॉल्फिन है उनका लाशे मिली है जो कि इंडेंजेर स्पेस है एसपर दा आयूसीं रेडलेट लेज्ट तो उन्होंने कहा है कि जो गंगेटिक डॉल्फिन है उनका लाशे मिल चुकी है देखिये क्या हालत हो रही है इन्वार्मेंट में थीक है तो अब भी देखते हैं कि थीक हाल प सिथा है नाक। अब सकमी करे चाहिए नाक। या किक बिर्य करते थीक है है से देखिय देखिये मैंने अपने ही जो पहलेिकते है है खारी Heg में आ ohye यह थीन लेयर बन जाता है सर्फेस अब दा वाटर में जो कि जो सनलाइट है उसे पहुचने नहीं देता है जो कि छोटे चोटे पेर है पानी के नीचे उसके लिए बहुत इंपोर्टन है जो कि फीशेस का दो दूसरे एनिमल्स का अंडर वाटर प्लैंस या निमल्स का वह फूड होता है तो जब उन्हें वह सनलाइट ही नहीं मिलेंगे तो वह जियेंगे कैसे ठीक है तो यह इंडिर अगर फाइटो प्लैंटों नहीं रहेंगे तो छोटे मचली क्या खाएंगे तो इसमें से यह क्या होता है यह एको सिस्टेम को एफेक करता है ठीक है और अन्वार्मन इंपक्ट अन्हां अन्वाल अन्वाल लेफ यह देखे यह जो पिक्चर है यह इंडिया टुडेए के जो आटिकल वसमें से मैने लिया है तो धाइबिट डिस्टर्क्षन इस अशुड इस ओपिश्ट मोस्ट फीसिबल एफेक्ट विल बी उन्शोर बाद बनीद दा वाटर देलिकेट बैलेंस इन रिफ और शेलो मतब जो बैलेंस जो है जो मैरान लफ का एक बैलेंस जो रहता है पानी के नीचे वह ओविसली इंपेक्ट गिरेगा अन दे हैबिटे अन दे वाइल लेफ तो प्लैंक टॉन प्रोडूसर्स अद बॉट्टम दे उससे भी बहुत इंपेक्ट गिरता है रिगाडिं दे हील्थ अब दा इनिमल्स ठीकर अब मैरान लाफ के भी बहुत सारे इंपेक्ट मैं आपको अभी डिटेल्स में नहीं बताऊंगे अब मैरान लाफ क्या करता हूँ यह लोग अगर यह पॉज़न चीजा खाएंगे तो तो इंडिरेक्ली हम उस मेरान लाइफ को कभी कभी खाते हैं, like the fishes we eat, तो इंडिरेक्ली वो सब हमारे अंदर भी जाते हैं, तो all these are related, right, the ecosystem is related to one another, the food chain is related to one another, तो environmentalist काफी परेशान है regarding this news in endangered category, तो क्या लिखाए, environmentalist raised an alarm on Friday when locals found carcass of gangetic dolphin, जब locals को ये gangetic dolphin का जो लाश मिले इस से environmentalist को बहुत बुडा लगा, not only the environmentalist with the local people also get very much bad, very much saddened by the news, endangered category by the IOCNT, with this skin peeled in margory wetland, जो मैंने कहा है, तो by tomorrow we will see the extent of the damage, जीवेन दता है, एक जो environmentalist है, उन्होंने ये tweet किया था, तो देखिए, Assam is waking through a thread story, दिब्रू सेखिया नेशनल पर्क, not only दिब्रू सेखिया बट असो देहिंग पठक है, तो सभी जो नेशनल पर्क है, जो Assam जाने जाते है, regarding the biodiversity, various types of animal spaces are there in Assam, तो ये एक impact हो रहा है to the environment, तो हमें क्या करना चाहिए, आपको क्या लगता है, हमें क्या करना चाहिए, इसके steps क्या है, ये जो oil spillage होता है, वो मतलब जो pressure difference है, जो pressure का कुछ system में pressure difference होने के कारण ये सब होता है, तो ये आपको क्या लगता है, ये क्या जो लोग जो workers है, उनके लापड़वाही के कारण ये हुआ है, ये जो lockdown के वज़े से, जो लोग नहीं जा पा रहे हैं, इसके वज़े से हो रहा है, आपको क्या लगता है, ये क्यो हो रहा है, जहाँ विजाग में भी ये कुछ gas leakage हो था कुछ दिन पहले तो ये सब क्यो हो रहा है, क् करना फारस पंडेमिक एक रिजन है, बूस्ट पर आपा रहा है, बज़े मुझे को में बताए है, रिगार्डिग ये ओर आपिनिन, थापिनिक तो यू